दिल्ली के सराय कालेखां इलाके में रोड रेंज के एक संदिग्ध मामले में कैब चालक की पिटाई कर दी। आरोप है कि कार की टक्कर लगने के बाद कथित तौर पर लोगों के एक समूह ने कैब चालक की पिटाई कर दी। दरअसल कैब में यात्रा कर रहे एक यात्री आलोक दीक्षित ने Twitter पर ट्वीट कर बताया कि हमलावरों ने मौके से भागने से पहले कैब चालक से कथित तौर पर कार की चाबियाँ छीन ली। उसने ट्वीट का जवाब देते हुए दिल्ली पुलिस ने कहा कि उन्होंने घटना का संज्ञान लिया है और आवश्यक कार्रवाई कर रही है। जानकारी के मुताबिक सराय कालेखां फ्लाईओवर पर शनिवार रात हुई घटना के बारे में बताते हुए दीक्षित ने कहा कि उन्होंने हवाई अड्डे से एक कैब ली थी। वहीं सराय कालेखां के पास कैब के सामने एक निजी वाहन अचानक पलट गया, जो हमारी कैब से टकरा गया। घटना के बाद कार में सवार लोगों ने बिना किसी उकसावे के कैब चालक पर हमला शुरू कर दिया। उसने कहा कि मैंने बीच बचाव की कोशिश की, लेकिन उन्होंने और ज़्यादा मारपीट की। मारपीट करने वाले लोगों में महिलाएँ भी शामिल थी। उन्होंने दावा किया कि हमलावरों ने कैब की चाबियाँ छीन ली और ये देखने के बाद कि उन्हें रिकॉर्ड किया जा रहा है तो आरोपी कैब ड्राइवर लाल चंद्रा को सड़क के बीच छोड़कर फरार हो गए। दीक्षित ने घटना का वीडियो क्लिप भी साझा किया है। एक वीडियो के अनुसार एक व्यक्ति ड्राइवर के साथ धक्का मुक्की करता है, जबकि एक अन्य पुरुष और महिलाएँ दीक्षित के साथ बहस कर रहे हैं। दीक्षित ने कहा कि कैब चालक इस घटना से गहरे सदमे में है। उन्होंने कहा कि उन्होंने दिल्ली पुलिस के सामने एक गवाह के रूप में अपना बयान दिया है और पुलिसकर्मियों के साथ अपना मोबाइल नंबर भी साझा किया है।